दिनेश कार्तिक एक ऐसा खिलाड़ी जिसने इस बात को साबित कर दिया कि उम्र वाकई सिर्फ एक नंबर है। जिस तरह से उन्होंने अफ्रीका के खिलाफ खेले गए चौथे टी ट्वेंटी मैच में अपना ताबड़तोड़ खेल दिखाया था, उसे देखकर यही लग रहा था कि कार्तिक बस अभी-अभी टीम में भर्ती हुए हैं। साल दो हज़ार छह में इंडिया के लिए पहला टी ट्वेंटी खेलने वाले दिनेश कार्तिक आज भी टीम के लिए खेल रहे हैं। आपको बता दें कि साल दो हज़ार छह में उस टीम से कार्तिक इकलौते खिलाड़ी हैं जो टीम इंडिया के लिए खेल रहे हैं। तो वहीं मैच के बाद कार्तिक इंटरव्यू देने पहुंचे, जहां एक हैरत अंगेज वाकया सामने आया। इंटरव्यू के बीच ही कार्तिक एकदम चुप हो गए और हैरान होकर आसमान की तरफ देखने लगे। फिर अचानक से कार्तिक ने अपने आप को संभाला और बोले, माफ़ कीजिए, मुझे लगा कि गेंद इस तरफ आ रही है। इसके बाद कार्तिक ने कहा कि उन्हें लगता है कि वो टीम को लड़ने लायक टोटल तक पहुंचा सकते हैं। शुरुआती तीन विकेट गिरने के बाद कप्तान ऋषभ पंत का भी विकेट गिर गया, जिसके बाद बल्लेबाजी का जिम्मा संभालते हुए कार्तिक पिच पर आए और उन्होंने दो छक्के और नौ चौकों की मदद से पचपन रन की ताबड़तोड़ पारी खेली। तो वहीं इस पारी में हार्दिक पांड्या ने कार्तिक का जमकर साथ दिया। दोनों के बीच पांचवें विकेट के लिए पैंसठ रनों की साझेदारी हुई। इस साझेदारी की मदद से टीम ने मैच को अपने नाम किया। इस मैच की जीत के साथ सीरीज दो दो की बराबरी पर आ गई है। सीरीज का आखिरी मुकाबले में फैसला होगा कि सीरीज किसके नाम होगी। Bureau report, I P N.
Audio Jungle. Audio Jungle.